लगातार सात दिनों से भारतीय बाजारों में बन रहे हैं नए ऐतिहासिक स्तर और आज सुस्त शुरुआत के हैं संकेत, लेकिन उसके बाद क्या फिर से लौटेगी चुस्ती और नए रिकॉर्ड दिखेंगे? वायदा कारोबार की कल की एक्सपायरी के पहले क्या करें आज की तैयारी, इस पर रहेगा खास फोकस। Share Bazaar Live में आप सबका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं Anil singhvi.
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी और अनिल जी दमदार सेशन के लिए तैयार हो जा रहे हैं। जितना आप कहते हैं नीचे मिले उतना ही अच्छा है।
एब्सोल्युटली,
आज के लिए भी सर वैसे ही लग रहा है, क्या संकेत हैं?
बिल्कुल कहीं कोई बदलाव है नहीं। और दीप, सबसे बढ़िया बात यह कि कल सुबह जब लोग सौ सवा सौ पॉइंट एस nifty को देखकर डर रहे थे और उसी डर में एक बड़ा मौका था, हालांकि उतना बड़ा मिला नहीं जितना मिलना चाहिए था, लेकिन वही बात है कि बहुत ही हल्के फुल्के करेक्शन बाजार में आ रहे हैं और उसके बाद बाजार फिर से रफ्तार पकड़ने के मूड में है।
बिल्कुल रफ्तार पकड़ने के मूड में है सर। तो बताएं आज के लिए अहम ट्रिगर्स क्या रहेंगे?
ट्रिगर सारे ग्लोबल मार्केट से आते हुए दिख रहे हैं और आप देख सकते हैं अमेरिकी बाजार में उछाल के साथ कारोबार हुआ, कमोबेश उतना ही जितना साढ़े तीन बजे डाउ फ्यूचर्स ऊपर थे, पौने दो सौ पॉइंट के आसपास। नैस्डैक बड़ी मजबूती के साथ सवा सौ पॉइंट ऊपर बंद हुआ है। ना, कच्चे तेल में जरूर तेजी होती दिखी और तिरपन डॉलर के पास पहुंचता हुआ कच्चा तेल। सऊदी अरब ने प्रोडक्शन कट की बात कही है, ये थोड़ा सा सरप्राइज था, शॉकिंग था, जो भी आप मान लें। उसके चलते कच्चे तेल में बढ़त हुई। सोने चांदी भी मजबूत है। पहली फरवरी को बजट पेश होगा और उनतीस जनवरी से बजट सत्र की शुरुआत होगी। एचडीएफसी बैंक दमदार तिमाही आंकड़े आते हुए दिखे हैं दिसंबर के महीने के, तो ये एक ऐसा स्टॉक है जो न सिर्फ अपने आप को बल्कि बैंक nifty को और nifty को मजबूत रखने का काम करेगा। और हाँ दीप, इससे याद आया, ये बैंक nifty, एचडीएफसी बैंक, इन सब से जुड़ी हुई एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है मेरे पास।
अच्छा,
हाँ, थोड़ी देर में बताऊंगा ना, अभी नहीं, बहुत इंटरेस्टिंग खबर है, थोड़ी देर में बताऊंगा।
थोड़ी देर में, अभी नहीं। <laughs> चलिए, तो इंतजार रहेगा। और बैंक्स पर तो एक्शन भरपूर है, उसके बारे में भी अनिल जी से चर्चा करेंगे। अनिल जी, ये जो बाकी ग्लोबल संकेत हैं उसके बारे में भी आपसे जानना चाहेंगे सर। पर जो बड़ी खबर भारत के लिए आती हुई दिख रही है कि फाइनली कोरोना वैक्सीन तैयार है।
यस, तेरह तारीख से,
और तेरह तारीख से, यानी कि दस दिन के अंदर, दस दिन एक हफ्ते में तैयार हो जाएगी एडमिनिस्ट्रेशन।
हाँ, वो चौदह तारीख के बाद सब लगवाइए, क्योंकि चौदह तारीख को अधिक मास भी खत्म हो जाता है, संक्रांत का दिन है, उसके बाद आराम से वैक्सीन लगवाइए और सबको मिलेगी, आराम से मिलेगी और कहीं कोई सप्लाई में कमी नहीं है। और सबसे बढ़िया बात यह कि जो हमारे हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से बयान आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि पूरी मात्रा में रहेगी और धीमे धीमे सब तक पहुंचेगी और आराम से जितनी कंपनियां बना रही है उसको देखते हुए लगता है कि कोई जल्दबाजी हड़बड़ी वाला मामला नहीं है। और न सिर्फ हमारे यहाँ बल्कि पूरी दुनिया में वैक्सीन मिल रही है। तो एक अच्छी बात यह है कि आप कोरोना से काबू पा लेंगे, ये कॉन्फिडेंस दिन ब दिन बढ़ रहा है।
जी। बिल्कुल।
एक और जहाँ यूके में दिक्कतें बढ़ रही है, जर्मनी में भी थोड़े लॉकडाउन के जो है वो संकेत आ रहे हैं, लेकिन फिर भी बाजारों को पता है कि ये टेम्परेरी है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अब जब सिंपल चीज़ वही है दीप, जब कोरोना को कंट्रोल कर दिया तो कोरोना के नए वायरस में क्या ऐसा है जो नहीं कर पाएंगे, वक्त की बात है।
सही बात है सर।
तो जब आ, आ, मतलब आ, कहते हैं ना कि वो आप कोई पेशेंट बीमार है उसका ट्रीटमेंट करते हो, ठीक है ना, आपको पता कोई एंटीबायोटिक दे रहे तो उसके कोई साइड इफेक्ट्स होंगे, या तो नींद आएगी या लूज मोशंस होंगे या कुछ और होगा, तब भी देते हो ना, क्योंकि आपको पता है साइड इफेक्ट्स जो है वो छोटे हैं।
जी। जी। देते हैं। हम्म।
ये कोरोना का नया वेरिएंट भी ऐसा ही है, मेन बीमारी का इलाज हो रहा है ना, तो छोटे वाली छोटी मोटी जो ये आ रही है इसको भी साइंटिस्ट सब ढूंढ लेंगे, तो बहुत ज़्यादा चिंता करने की बात नहीं है मुझे ना।
और इसलिए बाजारों का भी ज़्यादा रिएक्शन नहीं है, थोड़ा छोटा मोटा आता है।
इसलिए कहा रिएक्शन के रिएक्शन कहाँ खाली एक दिन वो आप सुबह नहीं थे तब आया था बस <laughs> हल्का सा। और आप देखिए सबसे बढ़िया बात यही है दीप कि बड़ा रिएक्शन बाजारों में आ नहीं रहा, अच्छी चीज़ है।
हम्म। पर सर इसी पर एक सवाल था कि ग्लोबल मार्केट्स में तो और भी चीज़ें, जैसे अब यूएस में जॉर्जिया का चुनाव है, अगर डेमोक्रेट्स आ गए तो फिर शायद टैक्स हाइक्स आ सकते हैं, तो वहां से एक सवाल बन रहा है। पर जो हमने भारतीय बाजारों में देखा कि डाउ पर आप देखते हैं 600 पॉइंट्स की गिरावट, यूके में लॉकडाउन लगता है, थोड़ा नियर टर्म तो इंपैक्ट होता ही है सर इन खबरों का, पर भारतीय बाजारों ने बिल्कुल रिएक्ट नहीं किया, एक एक घंटे डेढ़ घंटे का रिएक्शन दिया और उसके बाद निकल गया। तो क्या
हाँ, मतलब ये तो बहुत ही सरप्राइजिंग है कि भाई हम डेढ़ दिनों से एक दिन, एक दिन से आधा दिन, मतलब आधा दिन से आधा घंटे एक घंटे के रिएक्शन पे आ गए, मतलब ये, मतलब ये ताकत समझ लें या फिर मतलब जो भी समझे, आ, लेकिन बड़ा मजबूत मार्केट है।
आधा दिन, आधा दिन से कुछ घंटे हो गए। हम्म
अच्छा, दूसरी बात दीप कि न सिर्फ हमारा है बल्कि वहाँ भी वही सीन है।
हम्म जी
यूरोप कल ऊपर बंद हुआ था, स्पेशली फुटसी, अमेरिका एक दिन गिर के वापस रिकवर हो गया, ठीक है, तो कहीं कोई डर नहीं।
जी जी
अच्छा, एक और चीज़, जब बाइडेन साहब चुनाव लड़ रहे थे तब तो ये लग भी नहीं रहा था कि वो जीतेंगे शुरुआत में, और उन सबको पता था कि जीतेंगे तो ये टैक्स कट जो ली किए हुए हैं वो वापस ले लेंगे, ज़्यादा बिजनेस फ्रेंडली नहीं है चाइना के फेवर के।
हम्म जी बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म
और चुनाव के पहले तो लगभग लगभग उनकी बढ़त भी बन गई थी, चुनाव के बाद हर वक्त लगा वो जीते, मार्केट गिरा क्या?
जी बिल्कुल नहीं,
पैसे की ताकत है भाई। ऐसे थोड़ी पुराने लोग बोल के गए कि भाई मतलब जेब गर्म रहती तो वाकई में मतलब है ना, आप जीरो डिग्री टेम्परेचर में भी आपको गर, ठंड में भी गर्मी फील होती है, वो ऐसी है।
सही बात है।
आप देखिए ना, सब कुछ है उल्टा हुआ है, उसके बावजूद बाजार बढ़े, तो जो लिक्विडिटी का फ्लो है उसमें मतलब अच्छी अच्छी बुरी खबरें बह जाती है, वैसा है।
जी जी हम्म हम्म
तो वो फ्लो जब तक है तब तक ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत है। तो मैं कल भी आप सुबह नहीं थे तो हम कल हम बात यही करते कि दो चीज़ें ही देखनी है कि करेक्शन के आधा दिन से ज़्यादा टिकता है क्या, आधा दिन भी नहीं टिका।
हम्म वही बात है सर।
दूसरी चीज़ मैंने कहा कल, एक नई चीज़ मैंने कही थी कल कि टू थर्टी फैक्टर, ढाई बजे के बाद दो बजे कोई कुछ तो एफ आई है जिनके ऑफिस दो बजे खुलते हैं और उसके बाद वो ढाई बजे से काम करना शुरू करते हैं, खरीदना शुरू करते हैं।
जी हम्म जी
कल भी देख लीजिए क्या हुआ है ढाई बजे के बाद, दो ढाई बजे के बाद जो बाइंग आती है, जब तक ये दो ढाई बजे के बाद वाली बाइंग और जब तक ये एफ आई के फ्लो और जब तक ये आधा से डेढ़ दिन का करेक्शन, ये तीन चीज़ों में कोई बदलाव नहीं होता, तब तक आपको मूड बदलने की जरूरत नहीं।
बिल्कुल, और बैंक्स पे सबसे ज़्यादा उसमें। हम्म जी हम्म
किसी एक दिन होगा, लाइफ लॉन्ग नहीं रहेगा, लेकिन वो कौन सा दिन होगा या तो आपको पता हो तो अच्छी बात है, मुझे तो नहीं पता, तो जब जो चीज़ नहीं पता है उसकी चिंता क्यों करें भाई?
हाँ बिल्कुल।
जो बच्चा आपके हाथ में उसे अच्छा बड़ा कर लें पहले पाल पोस कर, जो आएगा कभी उसकी चिंता में दुबले हो रहे हैं, तो जब करेक्शन आएगा उसकी चिंता में दुबले होने के बजाय जो तेजी चल रही है उसको एंजॉय करें।
हम्म। सही बात, उसका एंजॉय करें।
ये सिंपल चीज़ है। तो ऐसा नहीं कि नहीं आएगा, आएगा, जिस दिन आएगा उस दिन आपके पास में, आपके पास एक वो ढाल है, शील्ड है, कवच कुंडल जिसको कहते हैं, वो है स्टॉप लॉस।
हम्म। जी। सही बात है।
आपको वो पता होना चाहिए, बाकी कोई चिंता नहीं।
तो पुट्स खरीदने वाले ये क्यों नहीं समझ रहे हैं?
ना समझे तो बढ़िया ही है।
हम और और अच्छा हो जाता है, अच्छी शॉर्ट में
नहीं, देखिए सबका अपना अपना व्यू और हर एक के व्यू का रिस्पेक्ट करना चाहिए। मैं तो एक बहुत सिंपल बात करता हूँ,
जी
कभी किसी का सही होगा, कभी किसी का सही होगा, इसमें कोई आ, मार्केट है, आ, हर एक, हर आदमी का व्यू हर वक्त सही हो ऐसा पॉसिबल नहीं, कम से कम मेरे केस में तो बिल्कुल भी नहीं है।
जी सही बात है, सही बात।
<laughs> मैं ये जानता
नहीं, वो तो आप कहते भी हैं कि बायर के लिए सेलर होना तो जरूरी है।
बिल्कुल। तो जितने पुट पुट खरीदने वाले हैं या जितने कॉल राइटर्स हैं वो तो बाजार को नीचे सपोर्ट देने के लिए तैयार हैं, उनकी तो बहुत जरूरत। गिरते बाजार में तो वही काम आते हैं, गिरते बाजार में कौन से खरीदने वाले को और खरीदना है बता दो मुझे।
हम्म।
सौ ट्रेड करने वाले होंगे, इसमें से दो ऐसे होंगे जो गिरते बाजार में खरीदेंगे, बाकी तो गिरते बाजार में सब अच्छा क्या हल्का करूं क्या बेचूं वही देखते रहते हैं।
जी सही बात है।
तो उस समय शॉर्ट काटने के लिए आता कौन है?
हम्म।
जो शॉर्ट सेलर्स हैं। तो देखिए मार्केट के लिए बहुत ज़रूरी कि दोनों तरह का बैलेंस बना रहे।
जी
तो इसलिए मुझे लगता है कि आ, हाँ, अब अपनी अपनी स्ट्रेटजी है। अगर आपका पैसा जिस तरह से बनता है, ऑप्शंस राइट करके बनता है, ऑप्शन राइट कीजिए, ऑप्शन बाय करके बनता है, ऑप्शन बाय कीजिए, आपको जो सूट करता है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, सिंपल।
बिल्कुल, तो अपने रिस्क के हिसाब से स्ट्रैटेजी बनाएं, पर बाजार के मोमेंटम से लड़ाई ना करें, ये तो आपको रेगुलरली अनिल जी बता ही रहे हैं। अच्छा सर, इसमें एक और अच्छी खबर आई है और बैंक्स में हमने ऑलरेडी एक्शन देखा है। एचडीएफसी बैंक दमदार अपडेट आए हैं सर, वाई वाई बेसिस पर भी देखें, तिमाही दर तिमाही बेसिस पर भी देखें तो अच्छे ही अपडेट आए हैं।
ओह यस,
तो क्या यहाँ से बैंक्स में और जान आएगी?
कल ही एचडीएफसी बैंक ने संकेत दे दिए थे कि मैं लीडरशिप के मूड में आ गया हूँ, और पहले एचडीएफसी बैंक ने चलना शुरू किया ही और ये नंबर्स बेहद दमदार हैं।
जी बिल्कुल।
हालांकि नंबर्स अच्छे नहीं आएंगे ये किसी को आशंका थी भी नहीं, लेकिन उसके बावजूद एक अपडेट आना तो अपने आप में है ही।
जी जी
आ, तो ये तीसरी तिमाही, I don't know, मतलब ये अचानक से सबके अपडेट्स आने जो शुरू हुए हैं पिछली तिमाही से, वो रिजल्ट सीजन का मजा ही खत्म हो जाएगा।
आधा काम तो हो ही गया यहाँ पर।
हाँ, मतलब अब इसके बेसिस पे अगर आप रिजल्ट्स का अंदाजा नहीं लगा सके तो फिर आप एनालिस्ट ही क्या है।
सही बात है,
तो रिजल्ट वाले सरप्राइजेज अब खत्म हो जाएंगे। अब शायद सरप्राइजेज अब आग, मैं भी उसी की तैयारी करूँगा कि अगली क्वार्टर से हम ये तैयारी करेंगे कि अपडेट्स किस तरह के आ सकते हैं, उसके बेसिस पे पहले से प्रीएम्प्ट करने की कोशिश करें।
काम बढ़ा रहे हैं सर आप।
अब हम क्या जो यही है बढ़ाने वाले, देखिए अब <coughs> सारे बैंक्स के आ रहे हैं अपडेट, स्टॉक्स पहले चल जाएंगे।
हम्म।
अब जब आपके सामने पता है कि लोन ग्रोथ ही आई है, डिपॉजिट ग्रोथ ही आई है, और इसके बेसिस पे आप आसानी से रिजल्ट का अनुमान लगा सकते हैं, तो रिजल्ट के दिन अब सरप्राइज बचा क्या?
जी जी सही बात है सर।
और रिजल्ट आपको, मेरा ये समझना है कि क्वार्टरली ग्रोथ और क्वार्टरली आप रिजल्ट्स दोनों पाँच सात दिन के डिफरेंस में दे रहे हैं। मेरे ख्याल से अगले हफ़्ते एच डी एफ सी बैंक का रिज़ल्ट है।
जी।
पता नहीं अब कभी कभी वो होता है ज़रूरत से ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी भी ठीक नहीं है। <laughs> थोड़े सरप्राइजेज मार्केट के लिए रहने चाहिए क्योंकि मार्केट को पसंद है।
सही बात है। जी।
सरप्राइज़ आता है तो बाज़ार भागता है या गिरता है जो what ever हाँ।
नई जान आती है वहाँ से। जी सर।
तो जब सब पता हो तो फिर मार्केट में उसका रिएक्शन होता नहीं। यही तो देखिए ना जो लॉकडाउन हो रहा है ब्रिटेन में सबको पता है होना है सबको पता है दो महीने बाद कोरोना चले जाएगा इसलिए इम्पैक्ट नहीं आता।
हम्म।
अच्छा या बुरा दोनों ही तरफ़। तो बट ठीक है बट एनीवेज जो एच डी एफ सी बैंक के नंबर्स हैं दमदार बेहद शानदार।
सही बात। बेशानदार।
हाँ यस कोई डाउट ही नहीं।
तो अब ये गारंटी हो गई सर आईटी की तरफ़ से तो ऑलरेडी मज़बूत नतीजों का इंतज़ार है।
सात परसेंट दो दिन में टीसीएस बढ़ना मज़ाक है क्या?
टीसीएस आ गया। फ्राइडे को नंबर्स हैं।
लग ही रहा था और दीप इसलिए हम लगातार पहले दिन से कह रहे थे जिस दिन तीन हज़ार का बाईबैक आएगा नहीं बेचना है।
जी।
तो अब बाईबैक में जिसने दिया वो तो फंसे हुए भाई जब शेयर आएँगे तब आएँगे। मैं ये नहीं कह रहा कि आप इकतीस सौ में बेच दो लेकिन आपके हाथ में तो है ना।
सही बात। हम्म। बिल्कुल।
आप जब बेचना चाहें बेच सकते हैं। कुछ नहीं करने का डिसीज़न सबसे बड़ा डिसीज़न होता है मैं सही कह रहा हूँ।
सही बात है सर। इसमें तो हंड्रेड परसेंट आपकी बात सही है।
मतलब नहीं तो करने का डिसीज़न आसान है नहीं करने का मुश्किल है। तेज़ी बोलना आसान है मंदी बोलना मुश्किल है।
सही बात है।
<laughs> मैं बार बार कहता हूँ आप ये तो प्रैक्टिस करके देख लीजिए। और खास तौर से पिछले दो तीन महीनों में तो जिन्होंने बोली हो समझ भी गए होंगे कि कितना मुश्किल काम है।
सही बात है सर। नहीं, बिल्कुल। विप्रो भी वैसे बाय बैक प्राइस पर आ गया है।
जी बिल्कुल आ गया।
वहीं पे हाँ। वैसे ही एक्शन है उसमें भी। चलिए तो इंतज़ार है। दिग्गज जो सेक्टर्स हैं दिग्गज जो स्टॉक्स हैं उन सेक्टर्स में वहाँ से अच्छे अपडेट आ रहे हैं। टीसीएस के नतीजों का इंतज़ार है सर। एचडीएफसी बैंक से भी अच्छे नतीजे आए हैं। तो सेटअप फिर समझाएँ सर आज के ट्रेड के लिए किस तरह के संकेत हैं?
ग्लोबल पॉजिटिव एफआईएस पॉजिटिव घरेलू फंड्स के संकेत नेगेटिव साइड पर हैं दीप। वायदा कारोबार के न्यूट्रल हुए हैं सेंटिमेंट और ट्रेंड पॉजिटिव है। तो एक आध दिन थोड़ा ऊपर नीचे होने के बाद लगभग लगभग वही रेंज में वापस सारे वही तरह के आ गए।
हम्म।
आज की स्ट्रेटेजी सिंपल वही है बायो एंड डिप्स वाली स्ट्रेटेजी को फॉलो करिए। पहले सपोर्ट लेवल से खरीदारी शुरू कर दीजिए।
ओके।
नया शब्द एक ही है पहले सपोर्ट लेवल से।
पहले सपोर्ट लो। दूसरे का भी इंतज़ार ना करें।
हाँ ना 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 पहले सपोर्ट लेवल से खरीदारी कर लीजिए। अब को, कोई मतलब क्या करेंगे?
हम्म।
जो है मार्केट है आप और हम कौन है कि मार्केट के अगेंस्ट में ओपिनियन दें?
जी। सही बात है सर।
और मैं बहुत साफ कहता हूँ कि जो मार्केट कहता है वो हम कहते हैं। ऐसा नहीं कि हम जो कह रहे हैं वो मार्केट कर रहा है, जो मार्केट कर रहा है वो हम कह रहे हैं। तो यही तो सिंपल चीज़ है, पहले सपोर्ट लेवल से ही खरीदना शुरू कर दीजिए।
ओके।
कल भी एग्जैक्टली यही हुआ दीप की तीस आठ सौ पचहत्तर, तीस नौ सौ पच्चीस की बैंक निफ्टी की रेंज दी थी, एग्जैक्टली तीस नौ सौ पचहत्तर का लो बनाकर निकल गया।
जी।
चौदह हज़ार, चौदह हज़ार पचास स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन दिया था, चौदह हज़ार पचास के लो से बैंक निफ्टी भी घूम गया।
जी बिल्कुल।
तो आपके पहले सपोर्ट लेवल के नीचे ही मौका नहीं दिया। और कल से बढ़िया तो दिन ही नहीं हो सकता था ना, अगर इसको देना था चांस तो।
सही बात है सर। सही बात है सर।
अगर आपका डाउ साढ़े तीन सौ चार सौ पॉइंट गिरे, अच्छा डाउ फ्यूचर्स भी मजबूत तो नहीं थे सुबह, चालीस पचास पॉइंट ही ऊपर थे, कोई बड़ी बात नहीं।
हम्म। जी। जी।
तो अगर गिरना होता तो कल गिर जाता।
बिल्कुल।
पहले सपोर्ट से, और अच्छा कितना देर, अगर कल का चार्ट दिखाएं कितनी देर, मुश्किल से पंद्रह मिनट, अगर आप वो पंद्रह मिनट में मूड बनाने में रह गए कि अब करूं क्या करूं ये वो, तब तक तो गया हाथ से।
जी। मौका गया।
देखो तो पॉइंट ये है कि आपको शुरू के पंद्रह मिनट या शुरू का आधा एक घंटा अगर आपको मिला एक्शन तो ठीक, तो इसलिए पहले सपोर्ट लेवल पे ले लेना।
हम्म। सही बात है।
तो यही शब्द आज जो नया जोड़ा है वो पहला सपोर्ट लेवल, ठीक है।
ठीक है, ठीक है।
मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में एक्शन बढ़ेगा और वापस है, है अभी भी है, अब और बढ़ेगा, उसकी तैयारी कर लीजिए।
यहाँ से हम्म। High beta plus mid cap small cap, तो वो वो फोकस चल ही रहा है, सारे भाग रहे हैं
yes, हाई बीटा वाला तो अपना पिछले हफ्ते से चल रहा है और आप देख लो सारे भाग रहे हैं। तो हाई बैंक्स के बाद एनबीएफसी, फिर से टाइम आ रहा है एनबीएफसी का, और high mid cap small caps का टाइम आ रहा है।
जी। ओके, तो वापस ब्रॉडर मार्केट में भी एक्शन रहेगा। पहले ही डिप पर खरीदारी कर लें, ये भी संकेत आ रहे हैं। लेवल्स फिर बताएं सर, आज के लिए जो बड़े लेवल्स हैं वो क्या हैं?
चौदह एक सौ पच्चीस, चौदह एक सौ पचास पहला सपोर्ट जोन है। अब आपको पता चल गया पहले सपोर्ट जोन का मतलब है कि यहाँ खरीदना है। इसके नीचे जाएगा नहीं, लेकिन तेरह नौ सौ पचहत्तर, चौदह हज़ार पचास स्ट्रॉन्ग ब्लाइंड बाय जोन है, आंख बंद करके खरीदने का।
ओके
चौदह दो सौ पचास, चौदह तीन सौ ऊपरी रेंज है, चौदह तीन सौ पचास, चौदह चार सौ उसके ऊपर के। भाई मेरे पास ऊपर के कोई लेवल नहीं है, <laughs> मैं बहुत ईमानदारी से कर रहा हूँ, मैं अंदाज से दिए, <laughs> मेरे पास नहीं है। अच्छा मेरे पास चार्ट सौ है नहीं कि मैं निकाल के चार्ट से देखूँ ये लाइन वहाँ तक जाएगी तो वहाँ तक पहुँच जाएगा, वो वैसा सिस्टम नहीं है। तो मैं अंदाज से दे रहा हूँ। मेरे लिए जो डेटा निकल कर आ रहा है वो चौदह हज़ार पाँच सौ तक का रेंज खुलता हुआ दिख रहा है वायदा कारोबार के डेटा के लिहाज से। तो चौदह पाँच सौ एक दिन में तो होने वाला है नहीं, इसलिए मैंने अंदाज से पचास पचास पॉइंट का जो nifty का ट्रेंड दिख रहा है उसको देखकर मैंने ये रेंज दी है।
जी,
बैंक nifty इकतीस चार सौ, इकतीस पाँच सौ पहला सपोर्ट जोन है, यहीं पर खरीदना है। बहुत बढ़िया ब्रेकआउट हो गया कल फाइनली दो हफ्तों के बाद।
बिल्कुल। हम्म
मतलब आप देखिए ना, छह दिन इकतीस दो सौ से इकतीस तीन सौ पच्चीस की रेंज में बैंक nifty बंद हुआ और ऐसा मैंने बहुत दिनों से देखा नहीं। अब वही था कि कल बैंक nifty को ब्रेक डाउन होना था तो भी बहुत बढ़िया दिन था, तीन दिन से नेगेटिव क्लोज हो रहा है, लेकिन जो ताकत दिखाई सरप्राइजिंग।
हम्म जी बिल्कुल
देखिए कल का बैंक nifty का मूव मेरे लिए भी सरप्राइजिंग था, क्योंकि मैं इकतीस पाँच सौ कल ही निकल जाएगा ये उम्मीद नहीं कर रहा था, ये मेरी उम्मीद नहीं थी।
जी, सही बात।
तो कई बार होता है मार्केट आपको सरप्राइज करता है। बैंक nifty ने कल सरप्राइज किया, पॉजिटिवली किया।
हम्म
देख रहे हैं कि चार पांच दिनों से अटका हुआ है, कभी तो बाहर निकलेगा, लेकिन जो ताकत दिखाई मानना पड़ेगा।
मानना पड़ेगा।
तो अब ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ इकतीस चार सौ पाँच सौ आपका सपोर्ट हो गया, इकतीस दो सौ, इकतीस तीन सौ पच्चीस ब्लाइंड बाय जोन है।
ओके
इस रेंज में आए तो किसी को पूछना मत, इंतजार मत करना, खरीद लेना आंख बंद करे। छोटा लेवल ऊपर इकतीस नौ सौ पचास, बत्तीस हजार पचास का है, उसके ऊपर बत्तीस एक सौ पचहत्तर, बत्तीस दो सौ पचास, ये हाई रेंज होगा। बत्तीस छह सौ लाइफ टाइम हाई के आसपास जाने की तैयारी बैंक nifty की है।
जी सर, वही मैं पूछने वाला था कि अब उस व्यू से थोड़ा एक्शन बनते हुए दिख सकता है कि जहां तक बैंक्स का सवाल है, बैंक nifty एक नए हाई की तरफ मूव कर रहा है, बन रहा है वैसा।
हाँ, बैंक निफ्टी क्या 500 500 पॉइंट के ब्लॉक में चल रहा था, तो ये वाला ब्लॉक निकाल दिया इकतीस पाँच सौ।
जी सही बात है। हम्म।
अब इकतीस पाँच सौ से बत्तीस हज़ार के ब्लॉक में रुका तो ठीक, थोड़ा वक्त बिताएगा, पार हो गया तो फिर बत्तीस बत्तीस पाँच सौ वो वाले ब्लॉक तो पाँच सौ पाँच सौ पॉइंट की रेंज में चल रहा है।
बत्तीस। हम्म। हम्म।
दिन की रेंज दे दूं, चौदह एक सौ पचास, चौदह दो सौ पचास छोटी रेंज, चौदह एक सौ, चौदह तीन सौ मीडियम रेंज, चौदह हज़ार पचास, चौदह हज़ार तीन सौ पचास बड़ी रेंज, सारे अंदाज से।
जी। ओके।
<laughs> ऊपर वाली, नीचे तो ठीक है, सारे लेवल्स आ ही रहे।
हम्म। हम्म।
बैंक निफ्टी इकतीस हज़ार पाँच सौ, इकतीस नौ सौ पचास, इकतीस तीन सौ पच्चीस, बत्तीस हज़ार पचास, इकतीस दो सौ पच्चीस और बत्तीस हज़ार एक सौ पचहत्तर। और ये रेंज अंदाज से नहीं है, ये एक्चुअल डेटा से निकाली हुई है।
ओके।
सिर्फ निफ्टी की ऊपर की रेंज मुझे नहीं मिल रही जो मैंने अंदाज से दी है।
हम्म। वो तो हाइस पर तो वैसे भी थोड़ा वैसा हो ही जाता है सर।
हाँ, क्योंकि बैंक निफ्टी ने अभी लाइफ हाई पार नहीं किया तो बैंक निफ्टी में मेरे पास रेंज है, निफ्टी में भी लोअर रेंज है, निफ्टी में हाई रेंज नहीं है, बैंक निफ्टी में लोअर रेंज भी है।
जी।
तो ये सारी आपके लिए रेंज होगी आज के लिए। तो बैंक निफ्टी में बत्तीस, इकतीस दो सौ पच्चीस, बत्तीस एक सौ पचहत्तर ये ऊपर की रेंज है। एफ आई की नेट इंडेक्स में जो लॉन्ग पोजीशन है अनचेंज अठहत्तर परसेंट पर है। पुट कॉल रेशियो दस बेसिस पॉइंट बढ़कर आया, लेकिन कोई अलार्मिंग नहीं है। और विक्स दो परसेंट बढ़ा है, ये भी कोई खास चिंता की बात नहीं है।
चलिए तो फिर अच्छे ही संकेत हैं आज के ट्रेड के लिए। आ, सवाल फिर सर यही बनेगा, पोजीशंस हैं एग्जिस्टिंग वाली तो क्या करें?
चौदह हज़ार आपका स्टॉप लॉस। देखिए आप भी मुझे ईमानदारी से पूछेंगे तो मैं कहूँगा स्टॉप लॉस लगाओ आप चौदह एक सौ पच्चीस का कम से कम इंट्राडे पर।
ओके।
तो जो दो डे ट्रेडर्स हैं जिन्होंने कल लॉन्ग पोजीशन बनाई और जो ज़्यादा रिस्क नहीं लगना रखना चाहते हैं वो चौदह एक सौ पच्चीस पे स्टॉप लॉस लगाए।
ठीक है।
लेकिन सही किताबी स्टॉप लॉस जो वाकई में सही होना चाहिए वो चौदह हज़ार
हम्म। थोड़ा डीप नहीं है उसे?
है, बिल्कुल है, मैं खुद कह रहा हूँ। लेकिन अब यही है ना कि आप लाइफ टाइम हाई पे 200 पॉइंट की रिस्क बर्दाश्त कर सकते हो क्या? ये सवाल आपको पूछना है, स्टॉप लॉस आपका है, मेरा नहीं है।
हम्म, यही सवाल।
<laughs> ठीक है, तो अगर आपको कम रखना है तो मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूँ चौदह हज़ार एक सौ पच्चीस डे ट्रेड के लिए आज से वो रख लीजिए।
ओके।
क्लोजिंग बेसिस पे तो चौदह हज़ार ही बनेगा, उसके पहले नहीं है। ठीक है।
ठीक है।
बैंक निफ्टी छोटा स्टॉप लॉस इकतीस चार सौ का दिन के लिए लगा लीजिए। इकतीस पाँच सौ के नीचे खराब होना शुरू होगा, इकतीस पाँच सौ टूटना नहीं चाहिए, तो आप इकतीस चार सौ पे लगा लीजिए।
ओके।
इकतीस दो सौ क्लोजिंग बेसिस पर स्टॉप लॉस है, सिंपल।
ठीक है।
अब आइए आप शॉर्ट पोजीशन है तो होनी तो नहीं चाहिए, लेकिन चौदह हज़ार दो सौ पच्चीस कल के हाइस चौदह हज़ार दो सौ पंद्रह को पार करें, चौदह दो सौ पच्चीस के आसपास खत्म कर लिया। पच्चीस पॉइंट की रिस्क रखनी है और नहीं रखनी है। मुझे मालूम है लोग सुनेंगे नहीं, जिनको रखना वो रखेंगे, <laughs> ठीक है, आपकी मर्जी है भाई। बैंक निफ्टी इकतीस आठ सौ पचास ये अब फाइनल स्टॉप लॉस है इंट्राडे और क्लोजिंग।
ओके, तो ये है आपके लिए important levels Nifty bank Nifty existing positions के लिए। नई पोजीशन सर?
चौदह हज़ार पच्चीस, चौदह हज़ार पचास की रेंज में निफ्टी खरीदना चाहिए, जो कि मुझे पता आएगा नहीं। <laughs> अगर आए तो हाँ तो आएगा नहीं, मैं इसलिए बता रहा हूँ आएगा नहीं।
पहले ही डिप पे तो आप कह रहे हैं तो फिर।
तेरह नौ सौ पचास का स्टॉप लॉस है, चौदह एक सौ, चौदह एक सौ पच्चीस, चौदह एक सौ पचास, चौदह दो सौ, ये रेंज हो गई ऊपर के लेवल से। ये आने वाला नहीं है। जो आने वाला है अब वो दूसरा है। एग्रेसिव ट्रेडर्स वहीं पर खरीद ले पहले डिप पर ही, और वो होगा चौदह एक सौ पच्चीस, चौदह एक सौ पचास। ये रीजनेबल लग रहा है, पचास पचहत्तर पॉइंट नीचे अगर आ गया तो, तो यहाँ पर आपको खरीदना है।
ओके।
चौदह एक सौ पच्चीस, चौदह एक सौ पचास, स्टॉप लॉस स्ट्रिक्ट होगा या चौदह एक सौ का टारगेट दो सौ, दो सौ पचास, चौदह तीन सौ, चौदह तीन सौ पचास, ये चार टारगेट। जिनको बेचना है अंदाज से भाई, अब मैं फिर कह रहा हूँ यहाँ ऊपर मेरे पास बेचने का लेवल सही क्या है नहीं है, तो मैं अंदाज से कह रहा हूँ कि सौ सौ पॉइंट की जो एफ एन ओ की रेंज है उस हिसाब से चौदह दो सौ पचहत्तर, चौदह तीन सौ पच्चीस की रेंज में अगर आपको बेचना ही है तो आप बेचिए, नहीं तो आप गिरावट का इंतजार करें, खरीद लें।
जी। ओके।
लेकिन बहुत सारे ट्रेडर्स हैं जिन्हें बेच के ही मजा आता है, बेच के ही करना होता है, बल्कि कुछ भी हो जाओ, वो भले तेजी करके 300 पॉइंट की तेजी नहीं करेंगे, छोड़ देंगे, लेकिन मंदी करके 50 पॉइंट में जो उन्हें आनंद मिलता है। देखिए अल्टीमेटली आप कोई भी ट्रेड करते हैं तो दो वजह से करते हैं दीप, एक पैसा कमाने के लिए, वो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है, और सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव आनंद, मजा, किक।
सही बात है।
तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं भले 300 पॉइंट बैंक निफ्टी में लॉन्ग करके मिलेंगे, उसमें वो आनंद नहीं आएगा जो उन्हें 50 पॉइंट शॉर्ट करके आता है।
सही बात है।
तो ऐसे लोग हैं दुनिया में।
मोमेंटम के खिलाफ मैंने किया।
हाँ, तो उनको मजा आता है। देखो मैंने तेजी का मार्केट में भी निफ्टी को धोया, पचास नीचे आ गया, अब वो नहीं पता है तीन सौ ऊपर चला गया, भाई पहले ले लेता तू तो तीन सौ मिल जाते हैं। लेकिन आनंद भी तो एक चीज है ना, अल्टीमेटली आप जिंदगी में हर चीज खुशी के लिए करते हैं, पैसा बाद, पहले पैसा आ गया फिर खुशी। तो खुशी लोगों को बहुत सारे ऐसे हैं जिनको मंदी करके ही मिलती है, तो उन लोगों के लिए ये है <laughs> कि भाई अगर आप खुशी मंदी में ढूंढ रहे हैं, ये थोड़ा छोटा सा चौदह दो सौ पच्चीस, चौदह दो सौ, चौदह एक सौ पचास के टारगेट के लिए।
ओके।
आइए नई पोजीशन बैंक निफ्टी इकतीस दो सौ, इकतीस तीन सौ पचास जो होने नहीं है, लेकिन ये बहुत परफेक्ट रेंज है दीप, इसमें बिल्कुल सोचना नहीं है।
जी सर।
जो मैं आंख बंद करके खरीदारी की बात कर रहा हूँ, ब्लाइंड बाय, ये Blind buy.
हम्म। Okay.
Stop loss दूर दे रहा हूँ, इसलिए दे रहा हूँ कि आप चिंता मत करो कि मैंने इकतीस तीन सौ पचास पहले रेंज पे ले लिया, आप तो इकतीस हजार का स्टॉप लॉस दे रहे हो, कोई चिंता मत करो, रहने दो ताकि आपका ट्रिगर ना हो।
अच्छा।
स्टॉप लॉस इसलिए थोड़ी लगाना कि ट्रिगर हो, स्टॉप लॉस इसलिए लगाना है कि ट्रिगर ना हो।
सही बात है।
अब इसमें कह सकते हैं कि साढ़े तीन सौ पॉइंट की रिस्क है, सवाल तो सही है, लेकिन जहां रिस्क लेनी है वहां लेनी है, जहां नहीं लेनी वहां छोटा स्टॉप लॉस रखना है, यहां लेनी है।
हम्म। यहाँ लेनी है।
हाँ, तो यहाँ लेनी इकतीस चार सौ पचहत्तर, पाँच सौ पचास, सात सौ पच्चीस, तीन छोटे टारगेट के लिए उस रेंज में खरीदना है। और एग्रेसिव ट्रेडर अगर आप हैं जो होना चाहिए तो आप इतना इंतजार मत करें, इकतीस चार सौ, इकतीस पाँच सौ में ही खरीद लीजिए और आपको लगाना है स्टॉप लॉस इकतीस हज़ार तीन सौ का छोटा स्टॉप लॉस। इकतीस सात सौ पच्चीस, इकतीस आठ सौ पचास, इकतीस नौ सौ पचास, बत्तीस हज़ार पचास, बत्तीस हज़ार एक सौ पचहत्तर, बत्तीस हज़ार दो सौ पचास।
बड़े बड़े टारगेट्स।
हाँ ये सारे इतने सारे टारगेट है, नोट कर लीजिए, फोटो खींच के रख लीजिए। आजकल तो लिखने का सिस्टम ही खत्म हो गया, सब सीधे फोटो खींच लें टीवी स्क्रीन की, और नहीं तो बाकी Twitter पर और Facebook पे तो आएगी स्ट्रेटेजी, वहाँ पर देख लीजिएगा। तो ये सारे टारगेट्स हैं जिसके लिए आपको इकतीस चार सौ, इकतीस पाँच सौ की रेंज में खरीदना चाहिए।
ओके,
अब जो लोग शॉर्ट करना चाहते हैं एक चांस ले सकते हैं, आपको करना ही है तो वही वाली बात है कि जिनको आनंद लेना है शॉर्ट करने का, इकतीस नौ सौ पचास, बत्तीस हज़ार पचास की रेंज में शॉर्ट करिए। स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस बत्तीस हज़ार दो सौ का रखिए, इकतीस आठ सौ पचास, सात सौ पचास, छः सौ पचास, पाँच सौ पचास, ये चार टारगेट।
अभी तक सर आप कहते थे कि nifty पर ज़्यादा कन्विक्शन है लॉन्ग का, बैंक nifty पर उतना नहीं, पर अब वो चेंज हो गया, कल वो हो गया,
कल ब्रेकआउट हुआ है, नहीं nifty पे कन्विक्शन कम नहीं हुआ इसकी वजह से। हाँ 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 ऐसा नहीं है।
कम नहीं हुआ बट बैंक nifty पर ज़्यादा हो गया।
हाँ, बैंक nifty पे अब आ गया है, <laughs> अब आ गया है।
हाँ, अच्छा, वैसे देखना
बैंक nifty तीन दिन से थोड़ा हिला हुआ था मूड कि भाई ये पच्चीस पॉइंट, पचास पॉइंट, तीस पॉइंट नीचे दे रहा है बंद, बड़ा बंद नहीं हो रहा था नीचे, ऐसा नहीं कि ज़्यादा गिर रहा था, लेकिन अल्टीमेटली लाल तो लाल ही है ना।
जी। जी। जी।
तो जो कॉन्फिडेंस अब आ गया है और आज H D H D F C bank तो और बढ़ा ही देगा।
सही बात है सर। चलिए तो नज़र रखते हैं वहाँ पर, एक्शन भरपूर होने वाला है आज के सेशन में, ये गारंटीड है। वायदा कारोबार सर एंट्री हो गई है सेल की, ये आशीष कल बता ही रहे थे, तो पहला स्टॉक इस सीरीज का सेल बैन में है। अच्छा सर, डेटा समझाएं एफ I की तरफ से, कैश में तो अच्छी खरीदारी है पर फ्यूचर्स में बेचा है
फ्यूचर में हल्की सी बिकवाली है दी, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन लॉन्ग पोजीशन कम की है।
जी।
एक सौ छिहत्तर करोड़ के ऑप्शंस इंडेक्स बेचे, 111 करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स बेचे, ठीक है, मैनेजेबल है।
ओके,
और घरेलू फंड ने 490 करोड़ की बिकवाली की, ठीक है, कोई खास चिंता की बात नहीं। लेकिन एक अच्छी चीज़ जो दिख रही है वायदा कारोबार के डेटा में वो दीप ये कि कल nifty और बैंक nifty दोनों में ओपन इंटरेस्ट बढ़कर आया है। nifty में पाँच लाख शेयरों से बढ़ा है तो बैंक nifty में चार लाख शेयरों से बढ़ा है, दोनों ही हरे निशान में ऊपर जाकर बंद हुए, यानी लॉन्ग पोजिशन बनने के संकेत है। अब मैं क्यों कह रहा हूँ पहले सपोर्ट लेवल पर खरीद लीजिए, वो ये कि चौदह हज़ार एक सौ आसानी से टूटेगा नहीं आज, नहीं टूटने वाला, आप मान के चलिए।
अच्छा,
क्यों नहीं टूटेगा अब उसका कारण बता दूं। चौदह हज़ार एक सौ के पुट पर छत्तीस लाख शेयर है, ऑलमोस्ट हाईएस्ट है, क्योंकि चौदह हज़ार पे अड़तीस लाख है, अड़तीस और छत्तीस में कोई खास फर्क नहीं।
ओके,
प्लस अठारह लाख शेयर कल ही जुड़े हैं, यानी कि 50 परसेंट ओपन इंटरेस्ट एडिशन चौदह हज़ार एक सौ के पुट पर कल ही हुआ।
ओके,
तो ये जो पुट राइटर है ये चौदह हज़ार एक सौ के नीचे की मंदी नहीं देख रहे हैं, point number one. Point number two, यहां पर आते ही आपको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आएगा।
ओके,
तो वैसे तो आना नहीं है, अब सौ पॉइंट है वहां से, ऐसे जब कल के जैसे मार्केट में सौ पॉइंट नहीं गिरे तो आज तो क्या गिरेंगे, इसीलिए मैं कह रहा था कि चौदह एक सौ पचास ही पहला सपोर्ट लेवल बन रहा है।
जी।
तो लेकिन चौदह एक सौ एफ एन ओ डेटा के हिसाब से परफेक्ट लेवल है। ऊपर चौदह तीन सौ, जहां पर तैंतीस लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है कॉल्स में, दस लाख शेयर कल जुड़े। कल सिंगल स्ट्राइक पर एक और मैं आज बात निकली तो बता दूं, जो भी एफ एन ओ डेटा एनालिसिस करना आप करना चाहते हैं या करते हैं, एक चीज और ध्यान में रखिए। जब आप देखते हैं ना कि पुट में भी ओपन इंटरेस्ट बढ़ता है, कॉल्स में भी बढ़ता है, आपको क्या ध्यान में रखना है, ये एक टिप देता हूं मैं।
जी,
जितनी सारी स्ट्राइक प्राइसेस हैं पुट और कॉल दोनों की, उनमें से किस स्ट्राइक प्राइस पर सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट बना है, वो पुट में भी हो सकता है, कॉल में भी हो सकता है।
वो उस दिन की मेजोरिटी का व्यू बताता है।
ओके।
जैसे कल के सेशन में क्या हुआ, कल के सेशन में 14,100 के पुट पर 18 लाख शेयर जुड़े।
ओके।
पुट राइटर्स, पुट बेचने वाले कौन है? जो तेजी कर रहे हैं। इसका मतलब ये कि बाजार की मेजोरिटी ये कह रही है कि 14,100 के नीचे अब nifty नहीं जाना चाहिए।
जी।
इससे ये मतलब नहीं। तो क्या डेटा तो सब सेम ही है ना, उस डेटा को आपको कैसे विश्लेषण करके अपने काम में लेना है। तो ये जब मैं ये डेटा देखता हूँ तो मैं ये एक रूल लगाता हूँ कि कहाँ सबसे ज़्यादा बन रहा है।
सबसे ज़्यादा बन रहा है एक्शन,
तो मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि भाई ज़िंदगी भर तो Anil singhvi करेगा नहीं, <laughs> कभी तो आपको खुद को अपने एनालिसिस करने होंगे, आप सेल्फ डिपेंडेंट हो जाए, आप भी समझे कि कैसे करना चाहिए। तो ये, ये बहुत आ, आ, एक बड़ा आ, क्या बोलना चाहिए, फॉर्मूला तो नहीं कहूँगा, बड़ा इंडिकेटर है मेरे लिए, जहाँ पर मैं डेटा को देखकर डिसाइड करता हूँ कि मुझे क्या देखना है, क्या सोचना है, और उससे बड़ी मदद मिलती है। और 99% मैं कह, कह सकता हूँ कि गलत नहीं होता, 99%। तो ये हो गया आपका 14,100, 14,300 nifty की रेंज। अब आइए बैंक nifty, इकतीस पाँच सौ पर हल्का सपोर्ट है, आसानी से नहीं जाएगा नीचे। बत्तीस हज़ार पर हल्की रुकावट है, 10 लाख शेयर वहां पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है कॉल्स में, तो इकतीस पाँच सौ बत्तीस हज़ार अब रेंज रह सकती है।
तो 500 पॉइंट रेंज ऊपर हो गई है।
हाँ, 500 पॉइंट का ब्लॉक ऊपर।
चलिए, तो भरपूर एक्शन है और ये आपके लिए अहम लेवल्स भी अनिल जी ने समझा दिए हैं जहां पर आपको रखनी है नज़र। आ, एक सरप्राइज वैसे सर आप देने वाले हैं कुछ बैंक्स को लेकर, इंतजार है उसका सर?
हाँ बिल्कुल सरप्राइज है। सरप्राइज का मजा ही है जब इंतज-, इंतजार के बाद थोड़ा इंतजार, थोड़ा ही बस थोड़ा।
चलिए थोड़ा इंतजार और करते हैं, ठीक है। तो बैंक्स पर एक सरप्राइज आने वाला है, उसके लिए इंतजार है, पर तब तक आपको बता देते हैं आज कौन से स्टॉक्स हैं जहां पर आपको रखनी है नजर और ब्रोकरेजेस का क्या कहना है। वरुण कुशल और साथ ही आशीष हमारे साथ तैयार हैं। वरुण गुड मॉर्निंग, बताएं क्या है आज के ट्रिगर्स और खबरों वाले स्टॉक्स।
गुड मॉर्निंग दीप। देखिए सबसे पहला ट्रिगर तो ये है कि कैबिनेट की अहम बैठक है साढ़े दस पे, दस बज के चालीस मिनट पे, तो वहाँ पे आपको नजर रखनी, एग्जैक्ट टाइम पता चला ना, तो इसके साढ़े दस नहीं दस चालीस को है
एग्जैक्ट टाइम आ गया आपको। अच्छा, आजकल तो वर्चुअल होती है तो फिर वर्चुअल में तो एग्जैक्ट टाइम पे लॉगिन करना है आपको, नहीं तो कोई आ रहा है, हम ही आ रहा हूँ, बस आया गेट पे हूँ।
डेफिनेटली, नहीं तो लेट हो जाओगे तो पता चल जाएगा। <laughs> वो नहीं चलता।
<laughs>
अगला चीज़ ये है कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन यानी कि डीओटी की भी बैठक है। यहाँ पे टेलीकॉम कंपनीज जो है इसके साथ एप्पल, गूगल, Facebook, इन सब के साथ ये बैठक करने वाले। बेसिकली स्पेक्ट्रम का जो रोड मैप है आगे का, अगले 10 साल का, वो ये तय करने वाले हैं। इसके लिए मेगा बैठक रखी गई है। स्टॉक स्पेसिफिक गोदरेज कंज्यूमर्स, इन्होंने अपना Q3 का ऑपरेशनल अपडेट दिया है, जहाँ पे इन्होंने कहा है कि Q3 में मांग जो है उसकी स्थिति दुनिया भर में स्थिर नजर आ रही है, लेकिन इनकी जो वॉल्यूम ग्रोथ है इस बार लगातार जो ग्रोथ है वो डबल, लो डबल डिजिट पे रहने वाली है, इसका इन्होंने अनुमान लगाया है। वॉल्यूम में सुधार की अनुमान ये फिर भी लगा रहे हैं। इसके अलावा सेक्टर स्पेसिफिक, सेगमेंट स्पेसिफिक भी इन्होंने कहा है। इनका कहना है कि साबुन की जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी रहने वाली है, मिड टीन्स में ग्रोथ रहने वाली है।
हेल्थ केयर में तेज़ रिकवरी की अनुमान लगा रहे हैं, इंसेक्टिसाइड में भी अच्छी ग्रोथ का अनुमान लगा रहे हैं, लेकिन एक इंडोनेशिया के अलावा बाकी जितने देश हैं वहाँ पे अच्छी ग्रोथ होगी। केवल एक इंडोनेशिया का कारोबार जो इनका है वो थोड़ा ढीला रह सकता है, ये अपडेट इन्होंने दिया है। एचडीएफसी बैंक, इसने भी अपना तीसरी तिमाही का क्वार्टरली अपडेट दिया है, जहाँ पे इन्होंने कहा है कि कुल एडवांसेस जो है साल दर साल 16 परसेंट बढ़े हैं और डिपॉजिट्स जो है उसमें 19 परसेंट की बढ़ोतरी देखने मिली है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी यहाँ तीन से चार परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी है, तो ये अपडेट काफ़ी बेहतर है। हीरो मोटोकॉर्प, यहाँ पे एलआईसी ने इस कंपनी में अपना हिस्सा जो है वो बढ़ाया है, 7.1 परसेंट से बढ़ा के 9.16 परसेंट यानी कि 2 परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी की है। पिछले कुछ समय में ये हिस्सा लगातार बढ़ाया गया है।
बिल्कुल, और हम देख भी रहे हैं कि हीरो मोटोकॉर्प में ज़बरदस्त मार्केट एक्शन रहा है पिछले कुछ समय से, तो नज़र रखिए इस स्टॉक पर। और भी ढेर सारे स्टॉक्स हैं कुशल के पास। गुड मॉर्निंग कुशल, बताएँ कौन से हैं और खबरों वाले स्टॉक्स?
गुड मॉर्निंग दीपांशु। सबसे पहले बीईएमएल इस पर फोकस रखिए क्योंकि हाई मोबिलिटी वाहनों के लिए जो है इनको रक्षा मंत्रालय से सात सौ अट्ठावन करोड़ रुपए के ऑर्डर मिलते हुए नजर आए हैं और अगले एक साल के अंदर जो है ये सप्लाई पूरी की जाएगी। साथ ही इंडिगो यहाँ पर नजर रखिए, इनके लिए पॉजिटिव न्यूज आई है क्योंकि डीजीसीए से जो इनके प्रैट एंड विटनी इंजन हैं उनको, उनकी जो उड़ानें हैं उसको मंजूरी मिलती हुई दिखी है। अंतर्राष्ट्रीय रूट्स पर जो है अब ये प्रैट एंड विटनी इंजन वाले जो एयरप्लेन्स है वो उड़ाते हुए नजर आ सकते हैं। साथ ही एम एन एम यहाँ पर आपको नजर रखनी होगी क्योंकि ऑटो पार्ट्स की शॉर्टेज की वजह से इनकी जो प्रीमियम कैटेगरी मोटरसाइकिल है जावा, उसके ऑर्डर्स जो है 20 से 25% ऑर्डर्स जो है या तो कैंसिल किए गए हैं या फिर होल्ड पर रखे गए हैं। इस वजह से हो सकता है कि जो आयशर मोटर्स की प्रीमियम बाइक्स हैं रॉयल एनफील्ड, उनको फायदा होता हुआ नजर आए। बजाज फाइनेंस यहाँ पर इनके लिए नेगेटिव खबर है क्योंकि आरबीआई ने करीब ढाई करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। इनफैक्ट यहाँ पर जो रेगुलेटरी नियम एनबीएफसी के लिए लग, लाए हैं आरबीआई ने, वहां पर उसके उल्लंघन को लेकर जो है ये पेनल्टी लगाई गई है। और बीएमएल, एमटीएनएल, बीएसएनएल ये तीन पीएसयूज पर आपको फोकस रखना होगा। साथ ही एमएसटीसी भी जो है वो एक्शन में आता हुआ दिख सकता है क्योंकि सरकार जो है वो इन पीएसयूज की जो नॉन कोर एसेट्स है उसकी बिक्री के लिए एक नया ई प्लेटफॉर्म लॉन्च करने वाली है और यहां पर इस ई प्लेटफॉर्म से करीब करीब दस हजार करोड़ रुपए के नॉन कोर एसेट्स बेचने की योजना है सरकार की। साथ ही नायका जो ब्यूटी स्टार्टअप है वो अपना आईपीओ लाने की तैयारी में है, तो एचयूएल पर भी आपको फोकस रखना होगा क्योंकि रिलेटेड लाइन ऑफ बिजनेस है और ये 300 करोड़ डॉलर की वैल्यूएशन पर जो है ये आईपीओ लाया जा सकता है। दो इनसाइडर ट्रेड्स हैं इसके अलावा मेरे पास, जिसमें मोल्टेक पैकेजिंग पहला है, पॉजिटिव प्रमोटर एक्शन दिखा है, इसमें करीब 14,700 शेयरों की खरीदारी की है बारह से, माफ कीजिएगा 22 से 31 दिसंबर के बीच। और अंत में स्टार सीमेंट, यहां पर नेगेटिव प्रमोटर एक्शन है क्योंकि प्रमोटर ने करीब 2.5 लाख शेयरों की बिकवाली की है 31 दिसंबर को।
ओके, तो कुछ प्रमोटर एक्शन भी आपके लिए और साथ ही ढेरों खबरों वाले स्टॉक्स जहां पर रखनी नजर। आइए आपको बता देते हैं आज ब्रोकरेजेस का क्या कहना है एफआईआर में।
गुड मॉर्निंग आशीष, बताएँ कौन सी रिपोर्ट्स हैं आज?
गुड मॉर्निंग दीपांशु। सबसे पहले बैंक्स और फाइनेंशियल्स यहाँ पर नजर रखनी होगी। जेफरीज की रिपोर्ट आई है, डिटेल्ड रिपोर्ट है, जहाँ पर कहा जा रहा है कि अब यहाँ पर एक अपटिक देखने को मिलेगा और ढेर सारे स्टॉक्स में देखिए टारगेट प्राइस को एडजस्ट किया, इंक्रीज किया। सभी बैंकिंग और फाइनेंशियल स्टॉक्स पर अगर आप देखें तो खरीदारी किराए कर दे रहे हैं। एक एक करके मैं आपको लक्ष्य बता देता हूँ। एचडीएफसी बैंक देखें, यहाँ पर लक्ष्य जो है 1620 से बढ़ाकर 1730 कर दिया है। आईसीआईसीआई बैंक 600 से बढ़ाकर 670 कर दिया है। एक्सिस बैंक पर 700 से 800, कोटक महिंद्रा बैंक 2170 से 2280, इंडसइंड बैंक 1030 से बढ़ाकर 1100 कर दिया है। स्टेट बैंक पर खरीदारी किराए बरकरार रखी है, लक्ष्य 270 से बढ़ाकर 340 कर दिया है। एचडीएफसी लिमिटेड पर देखिए 2500 से लक्ष्य को बढ़ाकर इक्कीस सौ, तीन हज़ार एक सौ सत्तर कर दिया है। इसके अलावा कुछ और स्टॉक्स पर भी रिपोर्ट आई है, जैसे क्रेडिट स्विस की रिपोर्ट देखिए अंबर एंटरप्राइजेस पर, यहाँ पर इन्होंने आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है और काफ़ी ऊंचे लक्ष्य दिए हैं, करीब तीन हज़ार रुपये का लक्ष्य दिया है। 2400 के आसपास की क्लोजिंग है। ये मान रहे कि एसी मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो सरकार ने पीएलआई स्कीम का अनाउंसमेंट किया है वो कहीं ना कहीं आगे जाकर ग्रोथ के लिए एक बढ़िया कैटलिस्ट साबित होगा और डिक्सन टेक के मुकाबले अगर आप देखें तो इन्हें अंबर एंटरप्राइज में ज़्यादा कंफर्ट नजर आ रहा है। आखिरी रिपोर्ट है फिलहाल के लिए जुबिलेंट फूडवर्क्स पर जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट है, ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है। तीन हज़ार तीस रुपये के लक्ष्य लिए 2780 के आसपास की कल की क्लोजिंग है और ये मान रहे कि बिरयानी सेगमेंट से एंट्री की है जो कंपनी ने, उससे आगे जाकर कंपनी में बढ़िया ग्रोथ देखने को मिलेगी।
बिरयानी ज़्यादा बिकेगी?
हाँ अनिल जी, सबसे ज़्यादा बिरयानी बिकती है ऑनलाइन।
डिलीवरीज में अगर देखें सर सबसे ज़्यादा बिरयानी
हाँ,
जोमेटो ने भी जो अपना अपडेट दिया था उसमें कहा था कि बिरयानी के ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा थे।
ऐसा क्यों?
ये पता नहीं, इंडिया है।
अच्छा, चपाती आते आते रोटी ठंडी हो जाती होगी।
कंफर्ट फूड है सर।
हाँ
<laughs> बिरयानी गरम गरम आती है,
हाँ, और टू इन वन सब्जी भी और साथ में राइस, यही हो सकता है और तो क्या।
वैल्यू फॉर मनी।
हाँ, अच्छा, वैल्यू फॉर मनी, हाँ ये भी इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो जुबिलेंट फूड यहाँ पर अपग्रेड्स आते हुए दिख रहे हैं, तो लार्ज कैप में भी आ गया ना, ये भी आ गया है लार्ज कैप में। हाँ चलिए, तो म्यूचुअल फंड के लिए ये एक और बेहतरीन स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में रखने के लिए। आइए, पोर्टफोलियो में रखने के लिए आज से और रोज ट्रेड करने के लिए आज से स्टॉक्स हैं आपके लिए तैयार और experts भी हैं तैयार। वक्त है पिक ऑफ द डे के बिगुल का। और हमेशा की तरह आजकल जो आदत पड़ चुकी है कुणाल जी और राकेश जी की कम काम करने की, वो आज फिर से आपके सामने दोनों जॉइंट पिक लेकर आए। लेकिन कम काम करने का मतलब ये नहीं क्वालिटी काम करना, कम या ज़्यादा से मतलब नहीं, काम क्वालिटी का होना चाहिए। तो बस कुणाल जी और राकेश जी का क्वालिटी काम थोड़ी देर में हम देखेंगे, उससे पहले वागले साहब से करते हैं आज की शुरुआत। वागले साहब गुड मॉर्निंग, बताएं sir pick of the day.
Anil ji good morning Deepanshu good morning मेरा मेरा भी कॉल वही है जो मैंने कल बात की थी।
Morning sir.
अपोलो हॉस्पिटल जो मैंने जाते जाते बीटीएसटी दिया था, इसका पैटर्न बहुत ही बढ़िया है और इसमें कोई काम कम करने का कोई सवाल नहीं है, क्योंकि मैंने काफी सारे <laughs> काफी सारे स्टॉक्स ढूंढे और मुझे इससे बेटर स्टॉक नहीं मिला, तो मैं I will stick with that. 2509 का बंद है, ये मेरे कैश के लेवल से। आ, कल जो मैंने दिए थे वो फ्यूचर्स के लेवल थे, आई थिंक 10-12 रुपए का फर्क है। 2475 का कैश का स्टॉप लॉस होगा और 2583 तक के टारगेट्स मुझे दिखाई दे रहे हैं। जब मुँह आज अगर आई आएगी तो मुझे लगता है आनी चाहिए, और फ्यूचर्स में वो 2600 के लेवल बनते हैं।
हमारे दीप, हमारे राजस्थान में एक कहावत है कि अगर आपको कोई मैसेज अपनी बहू को देना हो कि भाई बहू को बताना चाहे कोई सास कि आपको ऐसे काम करना चाहिए वैसे काम करना चाहिए, तो वो बहू को डायरेक्टली नहीं बोलती, वो इनडायरेक्टली अपनी बेटी को बोलती है।
जी हाँ।
ऐसा है तो मैसेज बहू तक पहुंच जाता। अच्छा, अपनी बेटी को अगर ये कह रही है ऐसा है तो मुझे फिर इस हिसाब से काम करना है। तो मैंने मैसेज कुणाल जी राकेश जी को दिया था, वागले साहब तक बराबर पहुंच गया, क्योंकि पिछले दो तीन दिनों से वागले साहब है ना पिक ऑफ द डे में कल पुरानी वाली लेकर आ रहे थे। वागले साहब समझ गए, अब देख लेना कल आपको नई पिक मिलेगी। आइए <laughs> तो वागले साहब मैसेज रिसीव करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आइए कुणाल जी और राकेश जी के लिए पिक ऑफ द डे बताएं सर, कौन सा शेयर चुना है आपने? बंसल जी।
अनिल जी, हमारा स्टॉक है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, हमारा स्टॉक है, पीएसयू स्टॉक है, काफी समय से चला नहीं था, कल बड़े चार्ट पर एक बड़ा रिवर्सल, साथ में एक पॉजिटिव क्रॉसओवर देखने को मिला है, तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को खरीदने की राय है। ओवर टू कुणाल जी।
कुणाल जी, कुणाल जी अभी तक है ना वार्म अप कर रहे हैं, ओवर करने के लिए तैयार नहीं है, उनकी बॉलिंग का वक्त अभी आएगा, तब तक कुणाल जी आए, तब तक आप खाली स्टॉक से काम चलाए। लेवल्स आप बता देंगे या कुणाल जी का इंतजार करूं बंसल जी?
नहीं अनिल जी, देखिए पूरा काम करा हुआ अनिल जी, लेवल्स भी पता है मेरे को अनिल जी। 899 का स्टॉप लॉस है, 975 पहला टारगेट है और 1000 दूसरा टारगेट है, और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स मेरा और कुणाल जी का पिक ऑफ द डे है।
हाँ, अच्छा, मुझे पता था, देखो स्क्रीन पे कुणाल जी दिख नहीं रहे थे, मुझे मालूम था अभी तक आए नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने कहा चलो इससे बढ़िया मौका क्या मिलेगा प्रूव करने का कि देखो कुणाल जी लेट आते हैं, तो देखो प्रूव हो गया एकदम सबके सामने। लेकिन चलिए आपका काम हो गया, कुणाल जी बंसल जी दोनों ने साथ में आ, अपनी पिक निकाली एच ए एल, इसका भी प्रमोशन हुआ है, ये भी मिड कैप से लार्ज कैप की कैटेगरी में आ गया। म्यूचुअल फंड्स का जो रिक्लासिफिकेशन हुआ है, जाहिर सी बात है थोड़ी बहुत और खरीदारी फंड्स की आएगी। शुभम जी सुप्रभात, बताएं सर आपका पिक ऑफ द डे।
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu ji.
Morning.
आज का जो मेरा पिक है वो खरीदारी के राय है एचयूएल पर, और अगर हम एचयूएल को देखें तो कुछ समय से यहाँ पे एक अच्छा रैली बना हुआ है। पिछले सीरीज में थोड़ा कॉल राइटिंग था, उसके चलते हमने देखा कि एक कंसोलिडेशन देखने को मिला, लेकिन इस सीरीज की शुरुआत से यहाँ पे आ, हमने देखा है कि प्राइस वाइज अच्छा एक्शन है और एक कंटिन्यूएशन पैटर्न से भी एक हमें यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो मुझे लगता है कि इसमें जो रैली है वो बना रहेगा और, और भी यहाँ पे अपर लेवल्स आते हुए दिखेंगे। तो 2500 के स्ट्राइक का जो कॉल ऑप्शन है, जो लगभग बयालीस रुपये पचास पैसे के आसपास क्लोज हुआ था, उसको खरीदने की राय है। यहाँ पे लक्ष्य होगा पचपन रुपये का और एक स्टॉप लॉस मेंटेन करे पैंतीस रुपये पे। तो एचयूएल का 2500 के स्ट्राइक का कॉल ऑप्शन पे खरीदारी की राय।
ओके, पच्चीस रुपए के स्ट्राइक प्राइस पर एचयूएल का कॉल ऑप्शन खरीद कर ये चलें आप, ये राय है आपकी। 2450 के आसपास स्टॉक कल बंद हुआ है। H A L Kunal ji, Rakesh ji, H U L Shubham ji, ये है आपके लिए स्टॉक्स पर राय आती हुई। पैंतीस रुपए का स्टॉप लॉस, पचपन रुपए का target. Avinash ji good morning sir, बताएँ आपका stock sir.
Good morning Anil ji, good morning Deep. Short term के लिए uh, अनिल जी हमको L and T finance holding पसंद है। स्टॉक uh, की प्राइस करीबन 101 102 है। हमको लग रहा है कि काफी ऊपरी लेवल से ये पिट चुका है और हमको लग रहा है कि हाउसिंग फाइनेंस सेक्टर में डेफिनेटली जो ग्रीन शूट्स देखने को मिले और प्लस जो इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग में जो ग्रीन शूट देखने को मिले, इसका फायदा कंपनी को जरूर मिलेगा। शॉर्ट टू मीडियम टर्म में 115 120 का लेवल you know company का you know share छू सकता है और इसको डेफिनेटली एक शॉर्ट टर्म पिक के पॉइंट ऑफ व्यू से खरीदना चाहिए। और दूसरा जो medium to long term pick है वो आरबीएल बैंक है। इनफैक्ट हमको लग रहा है अनिल जी इस लेवल पे डेफिनेटली एक्यूमुलेट करना चाहिए, क्योंकि जिस प्रकार की एसेट क्वालिटी का स्ट्रेस हमने पिछले 3-4 क्वार्टर में देखा था वो अभी थोड़ी सी स्टेबल हो गई है। प्लस जिस प्रकार की ग्रोथ मोमेंटम मैनेजमेंट कमेंट्री ने कही है, हमको लग रहा है कि अगर सिक्स टू ट्वेल्व मंथ्स का नजरिया है तो कम से कम 315 325 का नियर टर्म टारगेट बनता है, तो ये जरूर एक्यूमुलेट करना चाहिए। RBL bank private sector bank जो छोटी बैंक्स है वहां पे एक अच्छा आउट परफॉर्मर साबित हो सकता है अगले 6 से 12 महीने के।
ओके, तो आरबीएल बैंक पर रखे नज़र, एल एंड टी फाइनेंस पर रखे नज़र। कल ट्रिपल डिजिट स्टॉक बनते हुए दिखा है हमें और ये पार भी गया है 100 के लेवल से, एक्शन में भी है और सुमित जी ने भी इस सीरीज के लिए इस स्टॉक को आइडेंटिफाई करा है, तो एल एंड टी फाइनेंस पर मोमेंटम बढ़ते हुए दिख रहा है। मोमेंटम ढेर सारे और स्टॉक्स पर बनते हुए दिख रहा है। अविनाश जी, रेगुलर अपडेट्स आ रहे हैं, आज एफएमसीजी का भी एक अपडेट है गोदरेज कंज्यूमर की तरफ से और इन्होंने कहा है कि अच्छी डिमांड है, सेल्स ग्रोथ अच्छी रहेगी, वॉल्यूम ग्रोथ भी अच्छी रहेगी। जो इनका पर्सनल और होम हाइजीन सेगमेंट है वहां पर इनका फोकस बना हुआ है। किस तरह से देखें ये गोदरेज कंज्यूमर का जो अपडेट आया है और स्टॉक पर आपकी क्या राय रहेगी?
दीप, मुझे लग रहा है कि डेफिनेटली ये जो कमेंट्री आई है वो काफ़ी पॉजिटिव है, क्योंकि मार्केट्स में अनुमान था कि सेकंड क्वार्टर में you know typically जो वॉल्यूम ग्रोथ आया था वो वन टाइम इफेक्ट था, लेकिन जिस प्रकार का डिमांड बढ़ रहा है हमको लग रहा है कि वॉल्यूम ग्रोथ अगर सस्टेन होता है तो शेयर में और तेजी देखने को मिलेगी। मोस्ट इंपॉर्टेंटली हमको लग रहा है कि अगर typically volume growth you know single to double digit में आती है तो मार्केट्स को डेफिनेटली ये बात अच्छी रहेगी। प्लस मार्जिन इंप्रूवमेंट और ओवरऑल जो you know profitability growth है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि गोदरेज कंज्यूमर के not only domestic but international markets भी अच्छे कर रहे हैं। तो इसमें अगर खरीदना है तो मुझे लग रहा है कि एक लंबा नजरिया रखे, सिक्स टू ट्वेल्व मंथ में हमको लग रहा है कि ये स्टॉक में अच्छे खासे ट्रिगर्स है जो एफ वाई ट्वेंटी टू में प्ले आउट करेंगे।
ओके, तो ये है आपके लिए गोदरेज कंज्यूमर्स पर अपडेट और राय भी। स्टॉक आखिरी मिनटों में तेज दौड़ लगाता हुआ डे हाई पर कल हुआ है बंद और उसी को आज बढ़ाएगा आगे। बढ़ाएंगे आपके लिए कुछ बेहतरीन कॉल्स को आगे और वो हैं सुमित जी जो पूरी तरह से फॉर्म में, जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, एक के बाद एक धुआंधार। जैसा मैं कल कह रहा था कि पच्चीस रुपए से लेकर पच्चीस सौ रुपए तक के कोई शेयर ऐसे नहीं है जो सुमित जी के रडार से छूटे हुए हों, सब पर नजर बराबर है। सुमित जी बताइए, गुड मॉर्निंग, आज का stock of the day.
Good morning Anil ji, good morning. Anil ji, आज का stock of the day, pick of the day Godrej CP ही है, जो अभी आप लोग डिस्कस कर रहे थे। बिल्कुल गोदरेज सीपी के अंदर एक अच्छा अपसाइड मूव देखने को मिल रहा है। गोदरेज कंज्यूमर एक अच्छा मूव लोअर लेवल से दिखा रहा है। कल भी सेकेंड हाफ के अंदर एक अच्छा प्राइस एक्शन इसके अंदर देखने को मिला था और ऐसा लगता है कि गोदरेज सीपी यहाँ से और एक अच्छा अपसाइड मूव ऊपर की तरफ दिखाने को तैयार है। तो आज के लिए और आने वाले दो तीन दिनों, दो तीन दिनों के लिए गोदरेज सीपी में लॉन्ग पोजीशंस इनिशिएट करें। यहां से एक अच्छा अपसाइड मूव गोदरेज कंज्यूमर के अंदर देखने को मिल सकता है। 755, 760 ये एक सही लेवल से लॉन्ग पोजीशंस इनिशिएट करने के लिए। नीचे में 740 के आसपास या 745 के आसपास का स्टॉप लॉस बनेगा। ऊपर में टारगेट बनेंगे 780 से लेके 800 रुपए तक के। तो गोदरेज सीपी ये स्टॉक के अंदर मोमेंटम जनरेट हुआ है। 780 से 800 रुपए तक के टारगेट जल्दी देखने को मिलने चाहिए। लॉन्ग पोजीशंस बना के चलने की सलाह रहेगी।
ओके, तो लॉन्ग पोजीशंस बना के चलें। गोदरेज कंज्यूमर ये है आपके लिए स्टॉक और बढ़िया अपडेट भी आया है कंपनी की तरफ से, तो एक और ट्रिगर भी है इस काउंटर के लिए। बढ़िया अपडेट आया है एचडीएफसी बैंक की तरफ से भी, अनिल जी के बारे में भी इस पर चर्चा कर रहे थे। शुभम जी जरा चार्ट देखकर बताएं, कल भी अच्छे मूवमेंट में रहा एचडीएफसी बैंक और जिस तरह से ये खबरों का भी सपोर्ट है, एचडीएफसी बैंक की चार्ट क्या दिखा सकती है सर?
दीपांशु जी, एचडीएफसी बैंक में अगर हम देखें तो कुछ समय से यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है, लेकिन ओवरऑल जो इसका सेटअप है वो काफ़ी पॉजिटिव है। और अच्छी बात यह है कि कल जो हमने यहाँ पे जो रैली देखा उसमें बहुत सिग्निफिकेंटली हमने ओ आई एडिशन देखा है, जो पिछले तीन महीने में उतना ओ आई एडिशन अभी तक सिंगल डे में कभी देखने को नहीं मिला था। तो मुझे लगता है कि ये एक इंडिकेशन है कि यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट हमें आने वाले दिनों में एक अच्छा मूव आता हुआ दिखना चाहिए। तो बिल्कुल खरीदारी की राय होगी और एचडीएफसी में एक ट्रेड हम कॉल ऑप्शन के थ्रू इनिशिएट कर सकते हैं। तो 1440 के स्ट्राइक का अगर हम कॉल ऑप्शन को देखें जो लगभग अड़तीस रुपए के आसपास क्लोज हुआ था, उसको खरीदें। यहाँ पे एक स्टॉप लॉस मेंटेन करें बत्तीस रुपए पे और 50 से बावन रुपए तक का टारगेट होगा इस कॉल ऑप्शन के लिए। तो एचडीएफसी में बैंक में खरीदारी की राय।
ओके, तो एचडीएफसी बैंक पर रखिए नजर, मोमेंटम में आ रहा है स्टॉक और देखते हैं कि रेंज के बाहर निकल पाता है कि नहीं। कुणाल जी भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। Good morning Kunal ji.
Pick of the day ले लें Kunal ji से।
Pick of the day
Kunal ji pick of the day आपकी।
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji, मुझे लगता है कि बंसल जी ने काम किया होगा। मैंने उनको कहा था आप आगे आगे चलिए, मैं पीछे पीछे आता हूं।
नहीं ना, बंसल जी बोले मैं नहीं दूंगा, कुणाल जी देंगे।
तो अनिल जी मुझे पूरा यकीन है बंसल अनिल जी बिल्कुल उम्मीद नहीं थी बंसल जी से ऐसा करने की, लेकिन फिर भी अनिल जी मेरी खरीदारी की राय है, हमारी जॉइंट खरीदारी की राय है अनिल जी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स पर, जिस पर खरीदारी की राय है, बड़ा ब्रेकआउट आया है। 899 पर स्टॉप लॉस, 975 पर पहला टारगेट, 1000 पर दूसरा टारगेट। तो अनिल जी हमारी संयुक्त राय है खरीदारी की।
अरे ये तो सेम निकली, बंसल जी ने कहा था ये तो मेरी पिक है, कुणाल जी अपनी अलग से आकर देंगे।
नहीं अनिल जी, इसमें दोनों का हाथ है। अनिल जी मैं और राकेश जी दोनों इसको स्टडी कर रहे थे कल, तो अनिल जी जॉइंट पिक है, वो बोलना शायद भूल गए हैं।
<laughs> चलिए आप साढ़े तीन बजे के बाद इस मैटर को सेटल कीजिएगा, पुरानी वापस टेप देखकर <laughs> शो को रिवाइंड करके कि क्या हुआ था। लेकिन चलिए एक बात तो पक्की है, दोनों के लेवल सेम है, स्टॉक भी सेम है,
वो थोड़ा तालमेल है अभी भी।
तालमेल तो पूरा है, थोड़ा नहीं। अच्छा आइए एक और तालमेल की बात करते हैं। आज से हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं बैंक nifty के बड़े भाई से।
ये यही वो सरप्राइज है सर।
हाँ, बैंक nifty के बॉस, बैंक nifty के बड़े भाई, ये सरप्राइज है आपको।
अच्छा,
एक बजे दोपहर, दोपहर एक बजे, हाँ, बैंक nifty का बिग बॉस।
नया इंट्रोडक्शन होने वाला है बैंक nifty का बिग बॉस।
हाँ, तो बस एक बजे आप अपना सारे लोग जितने भी हैं हमारे लंच टाइम थोड़ा सा आगे पीछे कर लीजिएगा और एक बजे मैं आपकी मुलाकात करूँगा। ये स्पेशल शो है जो एक बजे हम करेंगे और एक बजे बैंक nifty का बिग बॉस आपके लिए आ रहा है।
अच्छा, हम्म,
बस अभी इतना ही बताऊंगा।
अभी इतना वही मैं सोच रहा था सर, थोड़ा और डिटेल्स अगर दे देते।
हाँ, थोड़ा तो थोड़ा नहीं पूरा ही बताएंगे, लेकिन एक बजे, एक बजे।
एक बजे अब बस इतने।
तो बंसल जी, कुणाल जी, क्योंकि है ना, और आप सब लोगों को मैं पहले बताऊं, जो जो क्लोजिंग वाले शो में है वो तो बिल्कुल पक्के तौर से तैयार ही रहना, किसी भी तरह का कोई भी सवाल आ सकता है अगर आपने शो नहीं देखा तो। अच्छा हाँ, और चाहे तो आप भी पूछ सकते हैं उसके बाद, शो के बाद।
अच्छा वैसे सर बैंक nifty के बिग बॉस तो आप ही हैं, जिस तरह से कॉल्स और ट्रैकिंग करते हैं, तो फिर आपसे बड़ा कौन है इसमें?
हाँ, तो मैं भी एक बजे रहूंगा, <laughs> मैं भी एक बजे रहूंगा, लेकिन actual big boss bank Nifty का आपको एक बजे मिलने वाला है, तो इसकी तैयारी रखिएगा। एक बजे स्पेशल शो देखिएगा मेरे साथ, बैंक nifty का बिग बॉस, एक मिस मत करिएगा। ये बेहद इंटरेस्टिंग, बेहद काम का शो है आपके लिए, तो आज वैसे भी इंटरेस्टिंग बातें निकल ही रही, कुछ ना कुछ आ ही रहा है, तो एक बजे ये एक और शो।
जी। चलिए, तो बैंक निफ्टी का बिग बॉस आज दोपहर एक बजे, इसे मिस मत करिएगा, सरप्राइज आपको वहीं पर पूरा पता चलेगा। आ, पर एक्शन भरपूर है बाजारों में और ढेर सारे स्टॉक्स के बारे में चर्चा भी करनी है। शुभम जी, एक स्टॉक जिस पर आपसे रेगुलरली चर्चा होती रहती है, हीरो मोटोकॉर्प। यहाँ पर एलआईसी ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है पिछले कुछ समय में और स्टॉक भी एक्शन में रहा है, ऑटो स्टॉक्स भी मूवमेंट दिखा रहे हैं, तीन हजार के ऊपर है। हीरो मोटोकॉर्प का स्ट्रक्चर क्या बता रहा है शुभम जी?
दीपांशु जी, ओवरऑल अगर ऑटो में देखें तो रुझान अच्छा बना हुआ है, लेकिन हीरो मोटोकॉर्प में जो हमने मंडे को एक मार्जिनल करेक्शन देखा था, जब तक उस लेवल के पार नहीं निकलता है तब तक मुझे लगता है कि थोड़ा सा वेट करना चाहिए। तो एक कंडीशनल यहाँ पे बाई कॉल होगा, क्योंकि ओवरऑल सेक्टर का व्यू पॉजिटिव है। तो इकतीस सौ के पार जब भी ये स्टॉक निकलता है तभी खरीदारी की राय होगी, बिकॉज वो एक टेम्पररी रेजिस्टेंस लेवल है। तो अगर वो क्लियर हो जाता है तो उसके बाद खरीदें, और तब बत्तीस सौ से बत्तीस सौ पचास तक का लक्ष्य होगा। तो मुझे लगता है कि कंडीशनली यहाँ पे देखें इकतीस सौ पार होने के बाद ही इसमें कोई खरीदारी करें।
ओके, तो ये है आपके लिए इकतीस सौ के पार निकलने के बाद करें फ्रेश खरीदारी। हाँ, फ्रेश खरीदारी से याद आया, अब भी कई सारे स्टॉक्स ऐसे हैं जहां पर आप फ्रेश खरीदारी कर सकते हैं और ये फ्रेश खरीदारी कर सकते हैं आप इन्वेस्टमेंट के लिहाज से, लेकिन उसकी एक कंडीशन है कि शेयर सस्ता होना चाहिए, राइट।
जी।
महंगे शेयर आप चौदह हज़ार की निफ्टी पर नहीं खरीदेंगे। तो हमने आपके लिए एक विशेष सीरीज की शुरुआत की है और उसका नाम है आपके बजट में सस्ता शेयर। तो आपके बजट में सस्ता शेयर हर रोज आपको मिलेगा नौ बजे। ठीक उसी तरह का ये स्टॉक है जैसा आपको पहले एक बार मालामाल वीकली मिलता था, ये कमोबेश उसी तर्ज पर।
जी।
फर्क सिर्फ इतना है, मालामाल वीकली सिर्फ आपको इन्वेस्टमेंट के लिहाज से लंबे समय के लिए। ये जो स्टॉक हम बता रहे हैं ये अब से लेकर बजट तक के लिए भी और पूरे साल के लिए भी।
ओके।
इसमें आप शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों के लिहाज से पैसा लगा सकते हैं। मालामाल वीकली हमेशा लॉन्ग टर्म के लिहाज से होता था, फंडामेंटली कब चलेगा पता नहीं होता, जैसे कि जैकेट पेपर नहीं चला नहीं चला, चला तो एक सौ नब्बे पचानवे से एक सौ पच्चीस हो गया, तो वो वक्त की बात है।
जी।
लेकिन ये स्टॉक ऐसे हैं जो अब से लेकर बजट तक भी आपको फायदा देंगे। तो अगर आप पोजिशनल दो हफ्ते तीन हफ्ते के लिए ट्रेड कर रहे हैं तब भी आपके लिए आपके बजट में सस्ता शेयर, और अगर आपको लॉन्ग टर्म पूरे साल भर के लिए, साल दो साल के लिए निवेश करना है तब भी ये परफेक्ट स्टॉक है।
हम्म।
तो आज एक और स्टॉक नौ बजे आपको मिलेगा आपके बजट में सस्ता शेयर। आइए तब तक कुछ और स्टॉक्स हैं जिन पर फोकस करें। B E A B E M L सात सौ अट्ठावन करोड़ रुपए के ऑर्डर मिले। जरा चार्ट देख लीजिए आप सुमित जी, बी एम एल के हाई मोबिलिटी व्हीकल्स के लिए इन्हें डिफेंस मिनिस्ट्री से ऑर्डर्स मिले हैं। एक साल के भीतर भीतर इनको सप्लाई की जाएगी। लॉजिस्टिक्स मैनेजमेंट में इसका काम होगा। चार्ट्स क्या कह रहे हैं?
चार्ट्स भी बढ़िया दिख रहे हैं अनिल जी। स्टॉक 990 के पास है, थाउजेंड का लेवल ये क्रॉस करेगा और 1050 के लेवल जल्दी ही दिखाएगा। तो ये स्टॉक के अंदर कोई भी डिप आती है तो खरीदारी करनी है। जिन्होंने खरीदारी करके रखा हुआ है उनको पोजीशन होल्ड करनी है। थाउजेंड का लेवल जैसे ही क्रॉस होता है और उसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो 1040 1050 बीएमएल के इमीडिएट और शॉर्ट टर्म के टारगेट होंगे। लॉन्गर टर्म टाइम होराइजन के टारगेट उसके भी ऊपर के होंगे और हो सकता है 1100 प्लस के लेवल भी देखने को मिले, बट फिलहाल 1040 1050 के टारगेट्स के लिए खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा।
परफेक्ट, तो ये है आपके लिए राय इस वक्त आती हुई। ओके, एक और स्टॉक है जिस पर राय लेना चाहता हूँ, वो है स्टार सीमेंट। ढाई लाख शेयर इनके प्रमोटर ने बेचे हैं और शुभम जी जरा इसके चार्ट देखिए, इकतीस दिसंबर को प्रमोटर्स की तरफ से बिकवाली हुई है, तो क्या कोई चार्ट पे रुकावट के संकेत हैं जिनके पास हैं वो बेच दें या चिंता की बात नहीं?
अनिल जी, अगर चार्ट्स वाइज जाएँ तो कल भी एक अच्छा मूव आता हुआ दिखा था, तो इसमें कोई ज़्यादा चिंता की बात नहीं है। लेकिन अगर अगर कोई नेगेटिव न्यूज़ है तो मुझे लगता है एक पुल बैक ज़रूर देखने को मिल सकता है। तो शॉर्ट टर्म के लिए राय ये होगी कि एक बार मुनाफा बांधें और अगर पुल बैक में सौ रुपये के आसपास मिलता है तो फिर से री एंट्री का मौका बन सकता है। तो ओवरऑल पोजिशनल पर्सपेक्टिव से कोई दिक्कत का बात नहीं है, लेकिन अगर शॉर्ट टर्म में ट्रेड करना है तो एक बार मुनाफा बाँध के सौ रुपये के आसपास वापस एक्यूमुलेट कर सकते हैं।
ओके, तो ये है आपके लिए स्टार सीमेंट। वैसे हाई बीटा रहता है और सीमेंट स्टॉक्स में जब भी एक्शन आए तो दिखता है। कल भी साढ़े चार परसेंट ऊपर ही ये स्टॉक आपको दिखा था। M N M Avinash ji, regularly आपकी आपसे इस स्टॉक पर चर्चा होती रहती है। जावा के प्रोडक्शन में थोड़ी परेशानियाँ आ रही हैं ऑटो पार्ट्स शॉर्टेज की वजह से, और इसलिए डीलर से खबरें आ रही हैं कि जो 25 से 25 परसेंट तक के ऑर्डर्स पर रोक लगा दी गई है जावा मोटरसाइकिल के। आ, कितना अहम है जावा एमएनएम के लिए अविनाश जी, और इस खबर का कोई इम्पैक्ट देखते हैं कंपनी पर?
दीपांशु, मुझे लग रहा है ये सेंटिमेंटली थोड़ा सा नेगेटिव है, लेकिन अगर हम अर्निंग्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो जावा का कंट्रीब्यूशन ओवरऑल जो एम एन एम के जो ऑटो के कंट्रीब्यूशन में है वो काफ़ी कम है। तो मुझे लग रहा है कि इससे कोई बड़ी दिक्कत कंपनी को अर्निंग्स मेंटेन करने में नहीं रहेगी। मुझे लग रहा है कि हालाँकि ये एक सप्लाई रिलेटेड प्रॉब्लम है तो कहीं ना कहीं थोड़े समय के लिए ज़रूर टू व्हीलर के इनके वॉल्यूम्स इफेक्ट होंगे, लेकिन ओवरऑल अगर कंपनी की हेल्थ देखनी है तो मुझे लग रहा है कि ट्रैक्टर और जो ऑटोमोटिव वॉल्यूम है वो काफ़ी सिग्निफिकेंटली बढ़ने के चांसेस है। तो इसमें ज़्यादा कोई घबराने वाली बात नहीं है। मुझे लग रहा है कि अगर गिरावट आती भी है तो उसको एक खरीदने का मौका समझना चाहिए, क्योंकि हमको लग रहा है कि तीसरी तिमाही नॉट ओनली Q2 के हिसाब से काफ़ी अच्छी रहेगी, लेकिन एफ वाई ट्वेंटी टू में हमको लग रहा है बहुत ही अच्छी अभी भी सिग्निफिकेंट री रेटिंग स्टॉक के लिए पॉसिबल है, क्योंकि not only stand alone business but जो उनके सब्सिडरीज है वहाँ पे भी हमको लग रहा है कि अच्छी खासी बढ़त मिलेगी। तो मुझे लग रहा है कि कोई गिरावट आती है तो खरीदने का मौका समझना चाहिए और इस न्यूज़ का कोई बड़ा इंपैक्ट स्टॉक के अर्निंग्स पे आएगा ऐसा लग नहीं रहा है।
ओके, तो ये है आपके लिए एमएनएम पर राय। एक और स्टॉक है, इस पर आप भी राय दीजिए जरा, अंबर एंटरप्राइजेस। अविनाश जी, यहाँ पर क्रेडिट सुइस की रिपोर्ट है, तीन हजार का टारगेट है और इन्होंने कहा भाई कि अब डिक्सन के बजाय ये खरीद लीजिए, डिक्सन थोड़ा महँगा ज्यादा हो गया। आपका क्या इरादा है, डिक्सन या अंबर या दोनों ही?
अनिल जी, आ, मैं समझता हूं कि अंबर एंटरप्राइजेस डिक्सन के मुकाबले में ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसका एक कारण है कि जो वाइट गुड्स और जो एयर कंडीशनर सेगमेंट है वहाँ पे अंबर एंटरप्राइजेस एक बहुत ही बड़ा आउटसोर्सिंग प्लेयर है। और सबसे बड़ी बात, इनकी कैपेसिटी अभी हाल ही में बढ़ी है। दूसरी बात, इनके जो वॉल्यूम ग्रोथ के आंकड़े हैं, हमको लग रहा है कि तीसरी तिमाही और आने वाला साल काफ़ी अच्छा रहेगा। हालांकि पिछले साल थोड़ा सा इनके लिए खराब था, कोरोना के कारण भी थोड़ा बहुत वॉल्यूम में इम्पैक्ट हुआ था, लेकिन जिस प्रकार से इन्होंने अपने ऑपरेशंस को स्केल अप किया है, मुझे लग रहा है कि अंबर एंटरप्राइजेस जिनको मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड करना है, जरूर खरीद लीजिए, क्योंकि ये स्टॉक वैसे ज़्यादा लिक्विड नहीं है, बट बिजनेस फंडामेंटल्स बहुत ही बढ़िया और शानदार है। तो इसमें कोई डाउट नहीं कि ये यू नो एक पोर्टफोलियो कैंडिडेट रहेगा। और इसमें एफ वाई ट्वेंटी टू में ज़्यादा मार्केट की नज़र रहेगी, क्योंकि उस साल में हमको लग रहा है कि कम से कम चौदह पंद्रह परसेंट की अर्निंग्स ग्रोथ आएगी, जो स्टॉक के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा।
ओके, तो ये है आपके लिए सलाह इस वक्त आती हुई अंबर एंटरप्राइजेस पे।